बम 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 बम्बई बम्बई हमको जम गई।
मुंबई में दो आकर्षण हैं जिसके कारण हर कोई माया नगरी की ओर खींचा चला आता है।
देख के ई बम्बई का नजारा दिल की धड़कन थम गई।
एक है मुंबई के समंदर का किनारा जो सबको किनारा देता है और दूसरा है Bollywood, हिंदी सिनेमा की चमक दमक सबको मुंबई लेकर आती है। Bollywood में आने वाले हीरो बनने का सपना, राइटर बनने की ख्वाहिश लेकर आते हैं। कोई अमिताभ बच्चन जैसा दिखना चाहता है तो कोई Govinda बनकर डांस करना चाहता है।
फिल्मों के सारे हीरो मेरे आगे हैं जीरो।
लेकिन Govinda बनना आसान नहीं है। Govinda की हंसी के पीछे उनका दर्द छुपा होता है, उनके सुख में दुख की छाया होती है।
ये कितनी ढेर सारी साड़ियां लेकर आए हम तुम्हारे लिए। ये देखो, ये गुलाबी, ये काली, ये लाल, मगर हम कोई भी सफेद रंग की साड़ी लेके नहीं आए भाभी माँ। हम कोई भी सफेद रंग की साड़ी लेकर नहीं आए भाभी माँ।
Govinda के फिल्मी करियर को हिट बनाने वाली फिल्मों को तो सब जानते हैं। शोला और शबनम, आंखें, राजा बाबू, कुली नंबर वन, साजन चले ससुराल, दूल्हे राजा, हसीना मान जाएगी और बड़े मियां छोटे मियां जैसी कई हिट फिल्मों में Govinda अपनी एक्टिंग से दर्शकों को हंसाते गुदगुदाते रहे। लेकिन उन फ्लॉप फिल्मों की जानकारी बहुत कम लोगों को होगी जिसने Govinda के जीवन को शून्य कर दिया है। Govinda के करियर को बर्बाद करने वाली वो तेरह फिल्में जिससे उनके स्टारडम को ऐसा ग्रहण लगा कि उनके फिल्मी करियर का सूरज डूब गया। एक समय ऐसा था जब Govinda के नाम से ही फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट हो जाती थीं। अपने तैंतीस साल के फिल्मी जीवन में Govinda ने सफलता का ऐसा समय देखा है जो शायद ही किसी और एक्टर को नसीब हुआ होगा। लेकिन फिर Govinda के करियर को ऐसा ग्रहण लगा कि लाइन से उनकी फिल्में फ्लॉप होने लगीं। बड़े बैनर हाथ से निकल गए। निर्माता निर्देशकों ने मुंह मोड़ लिया। Govinda को मजबूर होकर छोटे बजट की बी ग्रेड फिल्मों में काम करके अपने करियर को जिंदा रखना पड़ा। साल दो हज़ार सात के बाद से Govinda की एक भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल नहीं हुई। Govinda ने पार्टनर के बाद कुल तेरह फिल्मों में काम किया। रंगीला राजा, फ्राइडे, आ गया हीरो, हैप्पी एंडिंग, किल दिल, दीवाना मैं दीवाना, लूट, नॉटी एट फोर्टी, रावण।
Do not disturb, life partner, Chal Chala Chal और मनी है तो हनी है। ये फिल्में नाकाम जरूर रहीं, लेकिन इनमें Govinda ने अपनी अदाकारी के झंडे गाड़े हैं। फिर भी इन फिल्मों ने Govinda का फिल्मी करियर पूरी तरह से खत्म कर दिया। अगर Govinda ने इन फिल्मों में काम नहीं किया होता तो शायद आज भी वो Bollywood के स्टार बने रहते। Govinda अपनी इस गलती के लिए आज भी पछता रहे हैं। जिस Bollywood ने उन्हें चमकता हुआ सितारा बनाया था, आज उसी ने उस फिल्मी सितारे की चमक छीन ली है। Govinda आज भी Govinda हैं, लेकिन फिल्मों के सुपरस्टार नहीं हैं, इसलिए कहते हैं कि Bollywood में स्टार बनकर जीना आसान है, लेकिन हमेशा स्टार बने रहना बहुत मुश्किल है। MSK Digital उन तेरह फ्लॉप फिल्मों में शानदार एक्टिंग के लिए Govinda को बधाई देता है।
अबे हटा सावन की घटा, खा खुजा पत्ती बुझा के सो जा, निंटकले पिंटुकले।
वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल MSK Digital को सब्सक्राइब करें,
कुल्ला घुमा के पश्चिम को पलट ले, बहुत हो गया बुटले वटले शलावन क्या, चल मेरे को बाहर छोड़ गया।
लाइक करें, कमेंट्स और शेयर करें। नमस्कार, धन्यवाद।